हाई गाईज कैसे हैं आप तो गाईज जैसा कि मैंने अपनी पहली वीडियो में बताया था तो आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताने जा रहा हूँ तो गाईज जिन लोगों को नहीं पता कि बैटरी साइकल क्या है मैं फिर से आज एक बार दुबारा से एक्स्प्लेइन कर देता हूँ कि बैटरी साइकल किसे कहते हैं अकॉर्डिंग टू एपल जब आप अपने आईफोन को जीरो से लेकर 100% तक चार्ज करते हैं और वे 100 से जीरो पे आजाता है तो उसका एक साइकल काउंट मना जाता है ऐसे ही एपल के कॉर्डिंग जब आप अपने फोन को 500 टाइम्स चार्ज करेंगे जीरो से लेकर 100 तक और वे 100 से जीरो पे आएगा तो आपके 500 साइकल काउंट होंगे और 500 साइकल काउंट होने के बाद एपल के मताबिक आपका फोन 80% की बैटरी हेल्थ पे आजाना चाहिए ये उनकी कंडिशन्स है बट ये जुरूरी नहीं कि आपका फोन 80% पे आएगाई ये डिपेंड करता है आपने बैटरी मंटेन कैसे की हुई है जैसा कि मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में बताया कि आप बैटरी हेल्थ कैसे मंटेन कर सकते हैं तो जिन लोगों ने नहीं देखी वीडियो वो देख लें तो चलिए देर किये बिना वीडियो को शुरू करते हैं अब बैटरी साइकल काउंट को चेक करने के लिए आपने क्या करना है वो मैं बता रहता हूँ सबसे पहले आप फोन की सेटिंग में गई सेटिंग में जाने के बाद आपने इसे स्क्रोल करना है नीचे लियाना है यहाँ पर प्राइवसी में यह देखिए प्राइवसी को जब आप स्क्रोल करेंगे नीचे यह आप्शन आजएगा एनलिस्टिक एंड इप्रूब्मेंट्स का आपने यहाँ पर क्लिक कर देना है अब यहाँ पर यह फिर से आप्शन आजएगी मेक शूर आपने यह शेर आइफोन एंड वाच एनलिस्टिक है इसको आपने आउन रखना है यह तभी आपका यह साइकल काउंट पता चलेंगे अगर यह आपका ओफ होगा तो आपको यह डाटा नहीं आपको मिल पाएगा अगर आपका ओन होगा तो यह आपको बैटरी सैकल काउंट का पता चल सकता है अब जब मैं इस पे क्लिक करूंगा एनलिस्टिक डाटा पे यह देखे यहाँ पर यह काफी सारी आप्शन्स आ जाएंगी अब आपने क्या करना है इनको स्क्रोल करके नीचे ले आना है स्क्रोल करेंगे नीचे ले आएंगे यहाँ पर होगा नीचे लौग एग्रिगेटिड यह देखिए यह स्क्रोल करके नीचे यहाँ पर आगया लौग एग्रिगेटिड जैसा कि आप देख सकते हैं आज 15th of July है तो यह लास्ट में देखिए सबसे last में 15th of July देख रहा होगा आपको log aggregated में सबसे last वाले log aggregated पे आपने click कर देना है तो जब आप इस पे click करेंगे तो ये देखिए ये data आ जाएगा अब आपने क्या करना है इस पे यहां पर यहसे double tap कर देना है ये select की option आ जाएगी अब आपने क्या करना है यहां से इसको ऐसे select करके नीचे ले आना है ये देखिए ये select हो चुका है अब डाटा अभी आपने copy का option आ चुका है ये देखिए ये पूरा डाटा सेलेक्ट हो जाएगा ये copy का option आ जाएगा यहां पर आपने भी ये copy कर देना है अब आपने क्या करना है नोट से अप्लिकेशन में चले जाना है ये देखिए नोट की मैंने open की हुई है पहले ही नोटस में गए अब आपने यहां पर ये paste कर देना है ये दिखिए ये सारा paste हो चुका है डाटा अब आपने क्या करना है ये आपने option दिख रहा होगा आपको यहां पर ये three column का ये देखिए ये मैं फिर से दिखा देता हूँ ये three dots दिख रही है आपको यहां पर आपने click करना है इसको click करने के बाद यहां पर ये option आगी find a note की आपने यहां पर click कर देना है अब यहां पर ये search का option आगया है अब आपने क्या लिखना है battery b-a-t-e-r-y battery cycle c-y-c-l-e space नहीं देना आपने count c-o-u-n-t ये देखिए जैसी मैं battery cycle count लिखूँगा ये यहां पर आपने search दबा दिया ये option आगी अब ये देखिए मेरे phone की अभी तक 180 cycle count हो है ये देखिए ये option आ चुकी है यहां पर दियान से देखिए अब ये apple के recording मेरे phone के 180 cycle count हो चुके है और 180 cycle count होने के बाद भी मेरी battery health अभी भी 100% है मैं आपको दिखा देता हूँ ये देखिए ये देखिए गाइस अभी भी मेरी battery health 100% है और इसको मैंने कैसे maintain किया हुआ है आप उपर i button में मेरी video देख सकते हैं how to maintain battery health तो इसके बाद भी देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ almost मेरा phone ये six month old है ये देखिए six month old होने के बाद भी मेरे phone की battery health अभी तक 100% है guys तो आप भी अपने phone की battery health maintain कर सकते हैं जैसा कि मैंने अपनी पहली video में बताया था आप अब long term अपने phone की battery health कैसे maintain कर सकते हैं आप भी वोई tips अपना के देखिए आपका phone भी long term तक battery health maintain रहेगी तो I hope guys आज का आपको मेरा video पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को like और subscribe करना मत भूलना अभी के लिए इतना ही धन्यवाद